Hello friends, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? I hope आप सब लोग ठीक होंगे। दोस्तों, अभी मैंने दो दिन पहले एक वीडियो अपलोड की थी जिसमें मैंने आपको बताया था राइस और फ्लैक्स सीड से आप किस तरीके से अपने चेहरे पे facial कर सकते हो। उस वीडियो को आप सबने मुझे ढेर सारा प्यार दिया, उसके लिए आप सभी का दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो उसका लिंक आपको मिल जाएगा नीचे डिस्क्रिप्शन में, तो वहाँ से आप एक बार उसे ज़रूर चेक कर लेना। आज मैं आप सभी के साथ शेयर करने वाली हूँ कि आप चुकंदर से किस तरीके से अपने चेहरे पे facial कर सकते हो और ये facial करने के बाद आपके चेहरे पे इतना अच्छा निखार आएगा। अगर आपको किसी की शादी में या पार्टी में जाना है तो आप 10-15 मिनट पहले इसे कर लेना, आपके चेहरे पे बहुत ही अच्छा ग्लो आएगा। बिल्कुल आपको ऐसा लगेगा कि आप पार्लर में जाके कोई अच्छा सा और महंगा सा facial आपने कराया है। तो फटाफट से इसी बात पे वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि बाद में आप लाइक करना भूल जाते हो। तो चलिए अब हम देखते हैं कि ये facial बनाने के लिए आपको यहाँ पे क्या-क्या इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत पड़ने वाली है।
इस पैक को बनाने के लिए आपको सबसे पहले यहाँ पे ज़रूरत पड़ेगी beetrootpowder की। ये ऑल टाइप स्किन के लिए है। अगर आपके पास में ये नहीं है तो आप इसकी जगह चुकंदर लेके और उसे अच्छे से कद्दूकस कर लें, उसका जूस निकालें तो उसका जूस भी ले सकते हो। यहाँ पे आधा चम्मच मैंने लिया है beetrootpowder. अगर आपने इसकी जगह चुकंदर का जूस लिया है तो उसकी भी क्वांटिटी आप आधा या फिर एक चम्मच ले सकते हो। दूसरा आपको इसमें डालना है aloevera जेल। ये मैंने मार्केट का लिया है। अगर आपकी स्किन को मार्केट का सूट नहीं करता तो इसकी जगह आपके घर में इसका प्लांट है तो उसके प्लांट में से एक लीफ तोड़ लीजिए, उसे अच्छे से धो के और छील के उसका पल्प निकाल के उसे मिक्सी जार में डाल के अच्छे से ग्राइंड करके तो उसकी आप आधा या फिर एक चम्मच ले सकते हो। तीसरा आपको इसमें डालना है गुलाब जल। ये मैंने गुलाब जल यहाँ पे लिया है। अगर आपकी स्किन को गुलाब जल सूट नहीं करता, क्योंकि आपके काफ़ी ज़्यादा कमेंट्स आते हैं कि मैम जो आपने गुलाब जल डाला ये तो हमारी स्किन को सूट नहीं करता, तो फिर आप गुलाब जल ना डाल के इसमें सादा पानी डाल लें। जो हम पानी पीते हैं उसकी उसकी मतलब पानी की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हो। अगर आपने गुलाब जल लिया है या पानी लिया है, दोनों में से कुछ भी लिया है तो इसकी क्वांटिटी आप अपने पैक के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हो। आपका जो पैक है ना ज़्यादा गाढ़ा नहीं होना चाहिए, बहुत ज़्यादा पतला नहीं होना चाहिए। तो देखिए इन सबको आपको अच्छे से मिला देना है। मिलाने के बाद आपको यहाँ पे एक चीज़ की और ज़रूरत पड़ने वाली है। यहाँ पे मैं लूँगी एक चौथाई चम्मच से भी थोड़ा सा कम। तो देखिए यहाँ पे मैंने लिया है Chandan powder. अगर आपकी स्किन को ये सूट करता है तब तो आप इसमें डालें, नहीं करता तो आप इसे छोड़ सकते हो, ठीक है। अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई है तो आप इसके अंदर किसी भी ऑयल की पाँच पाँच से छः बूंद डाल सकते हो, जो भी आपकी स्किन को सूट करता है। अगर नॉर्मल है तो आप इसी तरीके से इस पैक को जैसे मैंने बनाया है इसी तरीके से तैयार करें।
और मुझे यहाँ पे थोड़ा सा गाढ़ा लगा था तो मैंने थोड़ा सा गुलाब जल लेके इसमें और डाल दिया। अब मैं इसे कम से कम दो से तीन मिनट के लिए सेट होने के लिए छोड़ देती हूँ। अब मैं यहाँ पे क्या तैयार कर रही हूँ, यहाँ पे मैंने लिया है थोड़ा सा aloevera जेल। जितना मैंने aloevera जेल लिया है उतना ही मैं लूँगी शुगर पाउडर। जो नॉर्मल चीनी होती है वाइट, जिसकी हम चाय या दूध में डालते हैं, उसे आपको अच्छे से पीस लेना है। पाउडर बना के आप इन दोनों को अच्छे से मिला दें। तो इसे हम क्या करेंगे, इससे हम करेंगे अपने चेहरे का स्क्रब, ठीक है। तो दोनों ही चीज़ पैक हमारा तैयार हो चुका है। अब हम सबसे पहले करेंगे अपने चेहरे पे स्क्रब। तो देखिए मुझे कम से कम एक हफ़्ता हो गया, मैंने तब से अपने चेहरे पे स्क्रब नहीं किया। अगर आपने पहले से ही स्क्रब किया हुआ है या फिर आपको दो से तीन दिन हुए हैं और दो से तीन दिन पहले आपने आपने अपने चेहरे पे स्क्रब किया है तो आपको स्क्रब करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि स्क्रब की भी लिमिट होती है, इसका भी एक तरीका होता है। अगर आप हद से ज़्यादा अपने चेहरे पे स्क्रब करोगे तो आपकी स्किन टाइम से पहले लूज़ भी होगी और आपको ओपन पोर्स की प्रॉब्लम भी हो सकती है, ठीक है ना। तो आपको हफ्ते में कम से कम एक से दो बार ही स्क्रब करना चाहिए, इससे ज़्यादा नहीं करना चाहिए। स्क्रब करने का सही तरीका होता है हल्के हल्के हाथों से आपको अपने चेहरे की मसाज करनी है, बहुत ज़्यादा रगड़ के नहीं करनी। अगर आप बहुत ज़्यादा रगड़ के करोगे तो आपको wrinkles की प्रॉब्लम भी हो सकती है। अगर आपको डबल चिन की प्रॉब्लम है तो जिस तरीके से मैं नीचे से कर रही हूँ ना अपने चिन के एरिया पर, इसी तरीके से आपको मसाज करनी है। ऐसा करने से जो हमारी डबल चिन की प्रॉब्लम होती है उससे हमें छुटकारा मिलता है। इस तरीके से हल्के हाथों से, बहुत ही हल्के हाथों से आप अपने चेहरे की स्क्रब करें। स्क्रब करने के लिए आपको दो दो मिनट का टाइम देना है, इससे ज़्यादा टाइम नहीं देना और बहुत ज़्यादा टाइम नहीं देना। जैसे कि मेरे पास कमेंट्स आते हैं कि मैम मैं तो आठ से दस मिनट स्क्रब करती हूँ, तो इतना स्क्रब कौन करता है, इतना स्क्रब आपको नहीं करना है। इसलिए मैं एक एक चीज़ आपको बहुत ही अच्छे से समझाती हूँ अपनी वीडियो में। दो मिनट स्क्रब करने के बाद आपको अपने चेहरे को साफ़ कर लेना है। तो मैंने एक सादा पानी लिया, कॉटन का हैंकी लिया, उससे अपने चेहरे को साफ़ कर लिया। अब जो हमारा ये पैक है अच्छे से सेट हो चुका है। अब हम इसे लगाते हैं। तो इसे लगाने का तरीका क्या है, आपको इस पैक को लेना है और अपने पूरे चेहरे पे अच्छे से आपको लगा देना है। इस पैक को लगाने के बाद आप अपनी गर्दन पे भी इसे लगा सकते हो। अगर आपका थोड़ा सा पैक बच गया है तो आप उसे अपने हाथों पे लगा लीजिए, अपने नेक पे लगा लीजिए। और आपके ये भी कमेंट्स आते हैं कि मैम इसको मैं बना के रख सकती हूँ क्या, तो देखिए आपको बना के बिल्कुल भी नहीं रखना है। अगर आपने जो मैंने यहाँ पे beetrootpowder लिया है इसकी जगह आपने चुकंदर का जूस लिया है तो आप इतना कर सकते हो कि जूस को आप अच्छे से जूस निकाल लें। जूस निकाल के एक साफ़ सुथरे बर्तन में उसे स्टोर करके, कोई कांच का बाउल हो आपके पास उसमें स्टोर करके आप फ्रिज में रख सकते हो और पाँच से छः दिन के लिए आप इसे रख सकते हो तो ख़राब नहीं होगा। और सर्दियों में तो आप इसे आठ से दस दिन के लिए भी रख सकते हो तो ख़राब नहीं होता है, लेकिन आपको रखना इसे फ्रिज के अंदर होगा, ठीक है ना। इसको आपको मतलब कितने दिन में करना है, तो देखिए जब आपको ऐसा लगे कि मतलब आपके घर में या फिर आपको कहीं किसी की पार्टी में जाना है, बर्थडे पार्टी में जाना है, आपको किसी की शादी में जाना है, किसी भी छोटे मोटे प्रोग्राम में जाना है और आपको एकदम हटके दिखना है, आप चाहती हो कि आपका जो चेहरा है ना एकदम बहुत ज़्यादा सुंदर दिखे, एक ऐसा चेहरा नहीं लगना चाहिए कि बहुत ज़्यादा मेकअप अपने अपने चेहरे पे पोता हुआ है। बहुत ज़्यादा मेकअप का जो चेहरा होता है ना वो थोड़ी देर के लिए ही सुंदर लगता है। जब आपका मेकअप साफ़ हो जाएगा तो चेहरा जैसी आपकी अंदर से स्किन है वो दिखाई देती है। तो आपको इस तरीके से अपनी स्किन की केयर करनी है कि आपको ज़्यादा मेकअप करने की ज़रूरत ही ना पड़े। टाइम पे मेकअप भी किया जाता है, मैं ये नहीं कहती, मैं खुद भी मेकअप करती हूँ टाइम पर, लेकिन मैं बहुत ज़्यादा मेकअप पोत के कभी भी नहीं रखती। मैं एकदम नॉर्मल करती हूँ, जैसे कि डेली का हमारा मेकअप होता है हल्का, मैं aloevera जेल बहुत ज़्यादा लगाती हूँ अपने चेहरे पर, तो उसको लगा लेना, बिंदी लगा लेना, सिंदूर लगा लेना, हल्की सी लिपस्टिक आप लगा सकते हो। तो ये ये होता है मतलब नॉर्मल और डेली का मेकअप। लेकिन जो फाउंडेशन की आप तीन दिन, तीन से चार लेयर लगाते हो ना, वो आपकी स्किन को भी डैमेज करता है। थोड़ी देर के लिए तो आपकी स्किन को बहुत ज़्यादा ग्लोइंग दिखाता है, लेकिन बाद में स्किन ख़राब हो जाती है। तो देखिए 10 से 15 मिनट के बाद जब आपका पैक 10 से 15 मिनट हो जाए, तो यहाँ पे मुझे 15 मिनट हो चुके हैं और अब आप अब मैं आपको मतलब इस पैक को हटा के दिखा रही हूँ। तो देखिए आप अंदर से मेरी स्किन देखिए कितनी ज़्यादा साफ़ आपको नज़र आ रही है, बिल्कुल ऐसा लग रहा है कि चेहरे की जितनी गंदगी है सारी साफ़ हो चुकी है। ये देखिए है ना, कितनी ज़्यादा चेहरा मेरा क्लीन लग रहा है। तो आपको भी इसी तरीके से इस पैक को लगाना है और इसे आप मतलब हफ्ते में अगर दो दिन भी लगाना चाहते हो ना तो आप लगा सकते हो। लेकिन आपके ये बहुत ज़्यादा कमेंट्स आते हैं कि मैम आज जैसे कि आपने ये वाला पैक बताया है इसे मैं अब लगा लेती हूँ, दूसरा आपने बताया उसे मैं इवनिंग में लगा लेती हूँ, तो एक दिन में दो पैक लगा सकती हूँ। तो आपको नहीं लगाने हैं। कोई कोई पैक ऐसा होता है जिसे आप एक दिन में दो बार लगा सकते हो और उसके बारे में मैं आपको वीडियो में बता देती हूँ। लेकिन क्योंकि ऐसा होता है ना, आपने ये वाला पैक लगाया है तो दूसरा पैक आप लगाओगे तो आपको एलर्जी भी हो सकती है, तो इनके लिए कम से कम एक से दो दिन का टाइम ज़रूर मिलना चाहिए, उसके बाद फिर आप लगा सकते हो। और कोई पैक ऐसा होता है दोनों ही आपकी स्किन को सूट करते हैं, तो आप क्या करें, जैसे कि ये वाला पैक है, अगर आप इसे डेली में लगाना चाहती हो तो आपको पाँच मिनट से ज़्यादा इसे अपने चेहरे पे नहीं रखना, या फिर तीन मिनट भी रख सकते हो। उसके बाद आप ये सूखे ना सूखे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आप चेहरा साफ़ कर लीजिए। तो देखिए यहाँ पे मैंने पूरे चेहरे को अच्छे से साफ़ कर लिया। और चेहरा साफ़ करने के लिए आपको नॉर्मल पानी लेना है, बहुत ज़्यादा ठंडा नहीं लेना और आपको गर्म पानी भी नहीं लेना। चेहरा साफ़ हो चुका है आप सभी के सामने। तो देखिए आप चेहरे की स्किन देखिए कितनी ज़्यादा साफ़ सुथरी आपको नज़र आ रही होगी। चेहरा क्लीन करने के बाद, और आप इस पैक को अपने लिप्स पर भी लगा सकते हो, ठीक है ना। तो देखिए चेहरा साफ़ कर लिया मैंने, अपनी गर्दन साफ़ कर ली। अब लास्ट में जो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ इसे आपको ज़रूर फॉलो करना है, स्किप नहीं करना, नहीं तो आपकी जो स्किन है ना वो ड्राई आपको लग सकती है। अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई है तो आप किसी भी ऑयल की जो भी आपकी स्किन को सूट करता है उसे ले लीजिए। उसे लेने के बाद इस तरीके से हाथों से, जैसे मैंने थोड़ा सा गर्म किया था ना, ऐसे गर्म करके और हल्की हल्की थपकी टाइप में आप लगाते हुए हल्के हल्के हाथों से आपको अपने पूरे चेहरे की मसाज करनी है। अगर कोई भी ऑयल आपकी स्किन को सूट नहीं करता तो aloevera भी आप लगा सकते हो लास्ट में, मतलब उसमें थोड़ा सा आप गुलाब जल मिला लीजिए और उन दोनों को अच्छे से मिला के अपने पूरे चेहरे की मसाज कर लीजिए। इसे करने के बाद आपको कम से कम इस पैक को लगाने के बाद कम से कम 24 घंटे तक आप, आपको ना तो कोई साबुन लगाना है, ना ही कोई फेस वॉश लगाना है। आप नॉर्मल पानी से अपने चेहरे को धो सकते हो। इससे आपके चेहरे पे बहुत ज़्यादा अच्छा ग्लो आएगा।
तो दोस्तों देखा आपने कितना अच्छा निखार मेरे चेहरे पे आया है। आपके चेहरे पे भी इतना ही अच्छा निखार आएगा। बस आपको इसे बनाने का और चेहरे पे लगाने का सही तरीका पता होना चाहिए, जो मैंने आप सभी को वीडियो के अंदर बहुत ही अच्छे से समझा दिया है। आई होप आज की वीडियो आप सभी को पसंद आई हो तो फटाफट से वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि आपका एक लाइक मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है। अभी तक आप लोगों ने मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक पर फॉलो नहीं किया तो जल्दी से कर लेना। दोनों जगह मेरी आईडी है natural Pooja, जो मैंने नीचे मेंशन की हुई है। ये facial करने से पहले आपको ये ज़रूर पता होना चाहिए, जो भी मैंने इसके अंदर इंग्रेडिएंट्स यूज़ किए हैं वो सब कुछ आपकी स्किन को सूट करते हैं कि नहीं करते। करते हैं तब आप इसे कर सकते हो, नहीं करते तो आप इसे छोड़ देना, क्योंकि जो चीज़ें हमारी स्किन को सूट नहीं करती अगर उसी को हम अपने चेहरे पे या फिर कहीं पे भी बॉडी पे लगाते हैं तो उससे हमें एलर्जी की प्रॉब्लम, रेडनेस की प्रॉब्लम या फिर आपको पिंपल दाने की निकलने की प्रॉब्लम हो सकती है। और भी ऐसे बहुत ही अच्छे अच्छे नेचुरल facial मैं आप सभी के साथ शेयर करती रहूँगी। अगर आज की वीडियो आप सभी को पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करके जाना। अब आपसे मुलाकात होगी कल, यानी कि नई वीडियो के साथ, नई ब्लॉग के साथ। Bye bye.